Subscribe GS Gyan Tube channel and click on bell icon to get every latest new updates. Hello friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टेस्ट सीरीज का टेस्ट नंबर फाइव। इससे पहले हम लोग टेस्ट नंबर वन, टू, थ्री, फोर कर चुके हैं और आज हम टेस्ट नंबर फाइव करेंगे। ये एक फुल टेस्ट है जिसमें कि वन हंड्रेड क्वेश्चंस दिया है हमने और सभी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के हैं और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आपके लिए टाइम अलॉट किया गया है नाइन्टी मिनट। एक्चुअल एग्जाम में आपको दो घंटे का टाइम दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर हमने डेढ़ घंटा दिया है ताकि आपकी स्पीड अच्छी रहे एग्ज़ाम्स में बैठने के टाइम पर, तो इसलिए अभी से स्पीड को मेंटेन करके रखें। आ, ये टेस्ट सीरीज जो है आपका बैच नंबर ट्वेंटी फोर का है, बुकलेट नंबर ए और बुक कोड है G S U R O two one. तो इसमें हम सबसे पहले पार्ट ए देखते हैं जनरल स्टडीज़ का, उसके बाद पार्ट बी को हम देखेंगे जनरल हिंदी का। तो सबसे पहले यहाँ पर बता दें आपको कि आप अपना मैच करने के बाद, आंसर मिलाने के बाद आप कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा आपकी कितने मार्क्स बन रहे हैं। साथ ही साथ आप व्हाट्सएप नंबर पे भी बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स बने हैं। तो पहला क्वेश्चन है, किस कवक के कारण मनुष्यों में गंजापन का जो रोग हो जाता है, यानी जो गंजा हो जाता है इंसान, वो किस कवक के कारण होता है, उसका नाम पूछा गया है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, टिनिया कैपिटिस के कारण ये गंजापन होता है। अगर किसी के आ, बाल में ये हो जाता है तो वो कह सकते हैं गंजापन हो जाएगा। अगला है, कुत्ते के काटने से होने वाली रेबीज रोग के टीके का विकास किसने किया था? तो लुई पाश्चर ने किया था इसका, तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा। यहाँ पर हम जल्दी जल्दी इसको डिस्कस करेंगे। एक्सप्लेनेशन के लिए आप क्या करिएगा, इसका pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। इसका लिंक हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप इसका pdf डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, विटामिन से संबंधित कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पहला ऑप्शन है, विटामिन की कमी के कारण मनुष्य के शरीर में अनेक रोग हो जाते हैं। तो ये बात सही है, अगर आपके शरीर में विटामिन की कमी है तो उससे रिलेटेड जो बीमारियाँ होती हैं हो जाएंगी। अगला है, विटामिन मनुष्य मानव शरीर की विभिन्न उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है। ये भी बात सही है, जो हमारे मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है उसमें ये काम करते हैं। तो इस तरह से दोनों स्टेटमेंट सही है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, वन एंड टू दोनों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आ, किस विटामिन का नाम थायमिन है? तो आजकल ट्रेंड बन गया है नाम पूछा जाने का, तो इसीलिए हमने इसको दिया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा B option, vitamin B one. Vitamin B one का नाम है थायमिन।
अगला क्वेश्चन है, विटामिन से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन ए दिख रहा है, विटामिनों का संश्लेषण जो है मानव शरीर की कोशिकाओं द्वारा होता है, ये गलत है। अगर हमारे शरीर में ऐसा होता तो हमें विटामिन अलग से लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, हमारे शरीर में नहीं होता है। अगला है, विटामिनों का संश्लेषण मानव शरीर की क्रियाओं कोशिकाओं द्वारा नहीं होता है, सही है, ये बिल्कुल नहीं होता है। मानव शरीर को विटामिनों की प्राप्ति विटामिन से युक्त भोज्य पदार्थों के सेवन से होता है, ये भी बात सही है। यानी ऑप्शन ए और बी, सॉरी ए गलत है, बी और सी सही है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किस स्थान पर समानांतर सरकारें नहीं बनी थी, पूछा गया है। तो सतारा में बना था, बलिया में बना था, तलचर में बना था, यानी जयपुर में नहीं बना था, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहायक संधि जो सब्सिडरी अलायंस सिस्टम को स्वीकार करने वाला भार, पहला भारतीय मूल का शासक, यहाँ ये ध्यान रखना है, पहला भारतीय मूल का शासक पूछा गया है, तो ये हैदराबाद के निजाम थे, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम यानी इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के संदर्भ में कौन सी घटना के कालानुक्रम में सजाना है आपको। तो जैसा कि आप जानते हैं, बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था, 1905 में, और सूरत जो विभाजन हुआ था वो आपका 1907 में हुआ था, और लखनऊ पैक्ट जो है 1916 में हुआ था। तो इस तरह से ऑप्शन मिलाएंगे तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। बंगाल का विभाजन, उसके बाद हुआ था कांग्रेस का सूरत फूट, उसके बाद लखनऊ संधि हुई थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित नहीं की जाती है, पूछा गया है। तो ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट ये प्रकाशित की जाती है, मानव पूंजी रिपोर्ट ये भी की जाती है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट ये भी प्रकाशित की जाती है, ना मानव विकास ये नहीं किया जाता, ये ये है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था साइमन कमीशन की रिपोर्ट को बकवास के ढेर में फेंक दिया जाना चाहिए? तो ये शिव स्वामी अय्यर ने कहा था ऐसा, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का भारतीयों ने बहिष्कार किया था, उसके पीछे कारण क्या था? उसके पीछे कारण ये था कि उसमें जो कमीशन बनाया गया था उसमें एक भी भारतीय नहीं था, सबके सब अंग्रेज थे, इसलिए उसका विरोध किया गया था। तो यहाँ ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। यह भारतीय प्रतिनिधित्व के बिना एक श्वेत आयोग था, यानी सभी अंग्रेज थे, इंडियन नहीं थे, इसलिए विरोध किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा जो सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़ा गया है तो ये फोर्टी फोरवें अमेंडमेंट के तहत जोड़ा गया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जैसा कि हम जानते हैं 1978 में फोर्टी फोरवां संविधान संशोधन किया गया था, जिसमें आंतरिक गड़बड़ी के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़ दिया गया था, क्योंकि इंदिरा गांधी ने इसका बहुत दुरुपयोग किया था, इसी कारण। अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों द्वारा आपातकाल की घोषणा के होने पर या कितने समय के अंदर संसद द्वारा उसकी सहमति जरूरी हो, हो जाती है? तो पहले ये दो महीने था, लेकिन इस बाद में संशोधन करके इसको एक महीने कर दिया गया। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के तहत किया गया था एक महीने, ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, 6 अप्रैल 1930 को भारतीय इतिहास में अच्छी तरह से जाना जाता है क्योंकि ये तारीख किस लिए है? तो ये है डांडी मार्च, महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था इसी तिथि को, इसलिए इसको याद किया जाता है डांडी मार्च। अगला है, भारत भारत के शासन में एक प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व को पेश करने का पहला प्रयास किसने किया था? तो ये किया था भारतीय परिषद अधिनियम 1909, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की प्रणाली सबसे पहले किसने आ, किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये मिंटो मार्ले सुधार जो किया गया था नाइनटीन जीरो नाइन में, तब से शुरू किया गया था। अगला है, लॉर्ड मैकाले ने भारत में उच्च शिक्षा के लिए किस माध्यम से अंग्रेजी की सिफारिश की थी? तो नाइनटीन थर्टी फाइव, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लड़ाई में भारत में ब्रिटिश शासन की सर्वोच्चता स्थापित हुई? तो जैसा कि आप जानते हैं, प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजों ने बंगाल पर विजय हासिल की और उसके बाद बक्सर में ये आ, की लड़ाई में फिक्स हो गया कि कौन शासन नहीं करेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बक्सर की लड़ाई 1764। अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास जो है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल क्विज किस पुस्तक द्वारा, यानी किसके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई थी? तो वीर सावरकर ने इस पुस्तक को लिखी थी, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आ, किस राज्य के शासन शासक को अंग्रेजों ने कुशासन का बहाना बना करके उसको हटा दिया था सत्ता से? तो ये अवध होगा, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित कथनों में पर विचार करें, चैत्य और विहार, यहाँ पर चैत्य और विहार के बारे में पूछा गया है। तो चैत्य जो है जनरली पूजा स्थल हुआ करता था और विहार जो है निवास स्थान हुआ करता था, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा।
बौद्ध धर्म में त्रिरत्न आ, क्या इंगित करता है? तो त्रिरत्न जो होता है बुद्ध, धम्म और संघ को इंगित करता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन, लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो ये उड़ीसा में स्थित है, भुवनेश्वर में। तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जो लिंगराज मंदिर है उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। इसे जजाति केसरी ने बनवाया था। यह ग्यारहवीं सदी में बनाया गया था, लेकिन फिर भी इसके कुछ अंश जो कुछ हिस्से हैं चौदह सौ साल पुराने हैं। अगला क्वेश्चन है, नटराज की कांस्य मूर्ति जो है किससे संबंधित है? तो ये चोल से संबंधित है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नटराज की कांस्य मूर्ति चोल वंश से संबंधित है और नटराज का अर्थ होता है तांडव नृत्य की मुद्रा में शिव। अगला क्वेश्चन है आपका, महाद्वीपीय जल सीमा की परिभाषा क्या है, सही इसमें देखना है। तो ये एक प्रकार से कह सकते हैं यह महाद्वीपों का उथला हुआ समुद्री किनारा विस्तार होता है जिसकी गहराई जो है 200 मीटर तक होती है और ढलान बहुत चिकना होता है कह सकते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है ईबीबी क्या है? ईबीबी क्या है? ये आ, आ, महासागर का वर्तमान सॉरी ज्वार की वापसी को कहते हैं ईबीबी, यानी ऑप्शन सी इसका सॉरी बी इसका सही आंसर है ज्वार की वापसी। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी अटलांटिक धारा है, यहाँ पर पूछा गया है, ठंडी धारा के बारे में पूछा गया है, तो के ए ने आ, ये ठंडी धारा है। अगला क्वेश्चन है समुद्रीय धाराओं के प्रक्षेपण चक्रवात जिसमें उत्तर भूमध्य सागरीय धाराएं, खाड़ी स्ट्रीट और उत्तरी अटलांटिक महासागर के कैनरी प्रक्षेपण के समुद्री महाद्वीपों को शामिल हो, इसमें प्रतिकूल परिस्थिति संचरण बनता, तो ये सारगैसो सागर है, वहाँ पर ये तीनों धाराएं मिलती हैं कह सकते हो सिंपल भाषा में। तो यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। न्यायाधीशों के कार्यकाल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है बताना है आपको, याद रखना है यहाँ पर नॉट करेक्ट पूछा है। तो इसमें देखिए पहले सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की उम्र तक अपने पद पर बने रह सकते हैं, बिल्कुल सही है। सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश को अपना त्यागपत्र दे सकता है, ये गलत है, राष्ट्रपति को देता ना कि मुख्य न्यायाधीश को। संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा उसे हटाया जा सकता, सही है। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को सिद्ध कदाचार के आ, की हालत में हटाया जा सकता, तो ये भी सही है। यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बी ऑप्शन गलत है। अगला क्वेश्चन है आ, कोरल ब्लीचिंग से क्या तात्पर्य है? जो कोरल रीफ आप जानते होंगे कोरल ब्लीचिंग से, तो यह संदर्भित करता है कि कोरल जो विलुप्त होने की प्रक्रिया में आ गया है, तो उसको कोरल कोरल ब्लीचिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस महासागर के मध्य में उत्तरी ध्रुव है? तो ये आर्कटिक महासागर है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित महासागरों में कौन सा एस आकार का है? तो एस रिज जो इसको कहा जाता है ये आपका अटलांटिक महासागर में है, यानी एक प्रकार से कह सकते हैं जो ये अमेरिका है, ये कह सकते हैं यहाँ पर अमेरिका जो है ये यहाँ पर एस टाइप का एक पहाड़ निकल रहा है, उसको एस रिज कहा जाता है, तो ये अटलांटिक महासागर में है। अगला है मरीना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? यानी विश्व की सबसे गहरी खाई जो है वो प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशन में है, उसको मरीना ट्रेंच कहते हैं। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन द्विधा स्थल या स्था और स्थलीय जानवरों के विकास के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ज्वार, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कारण और असर्शन रीजन के बारे में बताया गया है। देश के लगभग थर्टी परसेंट बॉक्साइट का उत्पादन आपका होता है मध्य प्रदेश में, तो यानी ऑप्शन ये सही है। और अगला है सरगुल सरगुजा, बिलासपुर, रायगढ़, कटनी, दुर्गा दुर्ग, बालाघाट क्षेत्र में शहडोल जिला जो है इसके अंतर्गत मैकाल की पहाड़ी में स्थित अमरकंटक से बॉक्साइट प्राप्त किया जाता है, ये भी सही है। तो यानी इसका कारण भी ये बता रहा है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, भारत दुनिया का छठा सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक देश है कह सकते हैं, और बॉक्साइट भारत में बॉक्साइट उत्पादन में उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात क्रमशः पहले, दूसरे, तीसरे स्थान पर। ये भी बात सही है, दोनों कारण तो सही है लेकिन वो आ, दोनों स्टेटमेंट तो सही है लेकिन इसका कारण नहीं बता रहा है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केरल के तट पर मोनाजाइट मोनोजाइट रेत में क्या पाया जाता है? तो ये थोरियम के विशाल भंडार पाए गए हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, थोरियम। अगला क्वेश्चन है आपका, चांदी की चांदी कीमती धातु में से एक है और यह अर्जेंटीना क्लोरेगिरिट अयस्क से निकाला जाता है, ये बात सही है। और चित्तौड़गढ़ राजस्थान में चांदी उत्पादक सबसे बड़ा क्षेत्र है, स्थल गुजरात के भरूच में है। इस तरह से देख सकते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट सही है लेकिन कारण नहीं बता रहा है, तो यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में 98% कोयला मोरोन क्षेत्र के गोंडवाना क्षेत्र से प्राप्त किया जाता है। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कोयला सबसे ज़्यादा कहाँ पर आता है? गोंडवाना क्षेत्र, ये चट्टानों में लगाना है। गोंडवाना चट्टान पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा में पाए जाते हैं, तो ये दोनों सही है, स्टेटमेंट भी सही है और रीजन भी सही है, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, मीथेन गैस के कारण कोयला क्षेत्र में श्रमिकों के में पाए जाने वाले दो प्रकार के सामान्य बीमारी कौन सी है? तो ये अस्थमा और क्षय रोग होता है, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ऐसे स्थान पर जहां पर मीथेन गैस वगैरह निकलती है वहां पर जो वर्कर काम करते हैं उनको क्षय रोग और अस्थमा के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्टार फुटबॉलर जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने फुटबॉल इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले या करने के मामले में किस खिलाड़ी की बराबरी कर ली है? तो जोसेफ बिकॉन की बराबरी कर ली है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, Bureau of Police Research and Development की रिपोर्ट के मुताबिक वर्तमान में देश भर में पुलिस बल में कितने परसेंट महिलाएं हैं? तो लगभग 10.3% के आसपास हैं, तो यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी आ, क्रिकेट टेस्ट आ, टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड में सात रन सात हज़ार रन बनाने वाला तीसरा खिलाड़ी बन गया है? तो ये केन विलियमसन है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस राज्य में राज्य सरकार ने ओलंपिक में जो स्वर्ण पदक विजेता बनेंगे उनको तीन करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी? तो ये राजस्थान ने इसे डिक्लेयर किया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी अब कोई राजस्थान का खिलाड़ी जाकर के ओलंपिक में स्वर्ण पदक लाएगा तो उसको चार सॉरी तीन करोड़ का इनाम दिया जाएगा। इस, इसका मेन मकसद है कि खेल को बढ़ावा देना। अगला है, किस राज्य में आ, किस राज्य के खंडवा जिले में निर्मित नर्मदा पर बन नर्मदा नदी पर बन रहे 600 मेगावाट वाले विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना को वर्ष 2022-23 से सौर ऊर्जा मिलने लगेगी? तो ये मध्य प्रदेश में होगा, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, द क्रॉनिकल ऑफ फिलेंथ्रोपी की रिपोर्ट के, आ, के मुताबिक वर्ष 2020 में दुनिया में सबसे ज़्यादा दान किस व्यक्ति ने दिया है? तो ये, ये जेफ बेजोस ने किया है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? तो योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं, इसलिए इसको आप जरूर याद रखें। यहाँ पर होगा आंसर गुजरात। गुजरात राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना को लागू की है। इसमें सिंचाई वगैरह के लिए बिजली वगैरह की आपूर्ति की जाएगी। अगला है, हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? तो ये कजाकिस्तान ने समाप्त कर दिया है, अब वहाँ मृत्युदंड का प्रोविजन नहीं रहेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रवासी भारतीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है। इसी दिन महात्मा गांधी जी अफ्रीका से आए थे इंडिया, इसलिए उनकी याद में मनाया जाता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत को कितने साल के लिए 4 जनवरी 2021 से नियुक्त किया गया है? तो ये जैसा कि आप जानते हैं, इसमें अस्थायी सदस्य जो बनते हैं उनके लिए दो साल का प्रोविज़न है, यानी दो साल तक बने रह सकते हैं। इसमें कुल फाइव प्लस टेन मेंबर हैं, जिसमें पाँच परमानेंट हैं और टेन जो है टेम्परेरी हैं। ये टेम्परेरी दो साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, हर यानी एक बार बने तो दो साल तक वहाँ टेम्परेरी मेंबर रह सकते हैं।
ये था आ, हिंदी का। अब सॉरी जनरल स्टडीज का। आप हिंदी के क्वेश्चन को देख लेते हैं। 50 क्वेश्चन जीएस के आएंगे और 50 क्वेश्चन हिंदी के आएंगे। तो इसी पैटर्न पर आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा, उसमें मेन एग्जाम में। तो अब देखते हैं पहला, उत्तम का विलोम क्या होता है? तो उत्तम का जो विलोम होता है अधम होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृतज्ञ का विलोम क्या होता है? तो कृतघ्न होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, विपत्ति का विलोम क्या होता है? विपत्ति का विलोम होता है संपत्ति, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अनुराग का विलोम क्या होता है? तो अनुराग का होता है विराग, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, दक्षिण का विलोम क्या होता है? दक्षिण का होता है वाम, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, आशा का विलोम क्या होता है? तो आशा का विलोम होता है निराशा, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलुष का विलोम क्या है? तो निष्कलुष होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चिरंतन का विलोम क्या होता है? तो चिंद्र चिरंतन का विलोम जो होता है आपका नश्वर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सन्यासी का विलोम क्या होता है? तो सन्यासी का होता है गृहस्थ, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। श्री गणेश का विलोम क्या होता है? तो इति श्री होता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, दिए गए शब्दों से भिन्न अर्थ वाला, इसमें तीन एक समान है और चौथा भिन्न है तो उसको बताना है। तो ये है भिन्न ऑप्शन भार्या, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें बताना भिन्न अर्थ वाला, तो इसमें हो जाएगा तुरंग, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। पर्यायवाची शब्द हैं सब। अंधकार का पर्यायवाची क्या होता है? तो अंधकार का होता है तिमिर, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है निधन, निधन का पर्यायवाची जो होता है देहावसान होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प किरण का पर्यायवाची नहीं है पूछा गया है, तो किरण का पर्यायवाची प्रकाश नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, समानार्थी शब्द बताना है नियति का। तो नियति का जो होता है भाग्य होता है, इसका पर्यायवाची नियति शब्द का जो है भाग्य होता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है अलंकेश का पर्यायवाची पूछा गया है, तो अलंकेश का होता है कुबेर, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची नहीं है, यहाँ बादल का पूछा गया है तो बादल का वारिधि नहीं होता है, तो यही इसका सी ऑप्शन हो जाएगा सही। अगला है असुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो यक्ष नहीं है और बाकी सब हैं, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आम का पर्यायवाची शब्द नहीं है पूछा गया है, तो पिक नहीं होता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, अब एक अनेक शब्दों की एक शब्द पूछा जा रहा है, तो युद्ध करने की इच्छा करने वाले व्यक्ति को कहते हैं युयुत्सु, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये भी अनेक शब्दों के एक शब्द है, तो जो तत्काल उत्तर दे उसे कहा जाता है आपका प्रत्युत्पन्नमति, अगला है अंकेक्षण के बारे में पूछा गया है, अंकेक्षण किसको कहते हैं? तो आय व्यय के आंकड़ों की जांच करने वाले को अंकेक्षण कहते हैं, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है जीने की इच्छा जो रखता है उसे जिजीविषा कहते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, जिसका संबंध पृथ्वी से होता है उसे पार्थिव कहते हैं, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आ, अनुपम बहुत ध्यान से पुस्तक पढ़ रहा था, रेखांकित शब्द वाक्यांश में एक शब्द चुनना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आंसर हो जाएगा तन्मयता, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है जो आ, ममत्व से रहित हो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है निर्मम, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। जो किसी का हित चाहता हो उसे क्या कहते हैं? उसे हितैषी कहा जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जानने की इच्छा रखने वाला उसे क्या कहते हैं? जिज्ञासु कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। पलकों को गिराए बगैर, पलकों को गिराए बगैर मतलब निर्निमेष कहा जाता है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है आपका, यहाँ पर कुछ वाक्य दिए हुए हैं उसको शुद्ध करना है, आ, बताना है क्या गलत है क्या नहीं है। तो यहाँ पर बताना है डॉक्टर के कहने पर मैंने शाम सुबह लंबी सैर पर जाना शुरू किया, तो यहीं पर गलत है, यानी मैंने शाम सुबह ऑप्शन लिखेंगे आ, लंबी सैर की, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्षमा कीजिए मैं कल नहीं आ पाऊँगा क्योंकि मैंने आ, पटना जाना है। तो मैंने पटना थोड़ी जाना होता है, मुझे पटना जाना है, तो मैंने पटना जाने में गलत हो गया, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर शुद्ध वाक्य खोजना है, तो इसका शुद्ध वाक्य होगा ऑप्शन डी, वाह कितना सुंदर दृश्य है। अगला क्वेश्चन है आपका कौन सा शुद्ध है आपको बताना है। रामचरितमानस एक धार्मिक ग्रंथ है, ये शुद्ध है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एट्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध रूप से चयन चयनित है? तो यहाँ ऑप्शन बी है, बैल और बकरी घास चरते हैं। अगला है अशुद्ध वाक्य बताना है, भिखारी की दशा से मुझे दया आ गई, तो यहीं पर गलत दिख रहा है, दशा से थोड़ी होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन करना है, तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, विस्मरणीय क्षणों एवं घटनाओं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88 नंबर, वाक्य के अशुद्ध भाग को चुनना है, तो इसमें घर के प्रत्येक, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये भी वाक्य में अशुद्धि कहीं दिया हुआ उसको देखना है, तो यहाँ पर होता है आ जन्म पर्यंत गरीबी गरीब ही रहें, ये गलत है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन करना इसमें भी है, तो इसमें इसका सही आंसर हो जाएगा बी, विस्मरणीय क्षणों और घटनाओं का यहाँ पर अशुद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन तत् तत्सम तद्भव से रिलेटेड है, तो पूछा गया है तत्सम शब्द चुनना है, तत्सम शब्द चुनना है, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्षा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, आ, संस्कृत के ऐसे शब्द जिसे हमें ज्यों का त्यों प्रयोग में लाया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे ही तत्सम कहते हैं। डेफिनेशन दिया हुआ है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? तो ये पशु है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नीचे दिए गए विकल्पों में तत्सम शब्द का चयन करना है, तो गोधूम होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 95 नंबर क्वेश्चन है, विकल्पों में तद्भव शब्द चुनना है, तो ये मुख मुँह है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। दर्शन का तद्भव बताना है, तो ये हो जाएगा दर्शन, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कौन सा शब्द तत्सम है? तो उद्गम है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अपील शब्द क्या है? तो बताना आपको तत्सम है कि तद्भव, ये देशज शब्द है। अपील जो है देशज शब्द है, सॉरी विदेशज शब्द है, देशज नहीं विदेशज शब्द है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला मगही शब्द क्या है? तो ये तद्भव है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है, संधि शब्द है आपका तत्सम, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरह से हमने वन हंड्रेड क्वेश्चंस को यहाँ देख लिया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप लोग अपना आंसर मैच करा लीजिए और मैच कराने के बाद आप बताइए कमेंट बॉक्स में आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, और व्हाट्सएप नंबर पर भी आप बताएंगे कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। उसी के हिसाब से मेरिट को हम डिसाइड करेंगे कि हाईएस्ट मेरिट कितना जा रहा है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल से जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करके चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।